Hi guys, welcome to Study Couch. तो आज हम बात करेंगे arctic ocean के बारे में, क्योंकि अभी रिसेंटली एक रिसर्च के थ्रू ये पता चला है कि जो arctic ocean की जो बर्फ़ है या फिर जो आइस है उसमें सबसे ज़्यादा डिक्रीमेंट लास्ट 41 ईयर्स में हुआ है। तो ऐसा क्यों हुआ है और ये जो रिसर्च है किसके द्वारा की गई है, इन सब चीज़ों के बारे में पूरे डिटेल में हम बात करेंगे। और अगर आप लोगों को ये वीडियो यूजफुल लगे then do like, share and subscribe to Study Couch. Okay, so let's start. So अभी रिसेंटली जो NCPOR है, जिसको National Centre of Polar and Ocean Research बोलते हैं, उसके द्वारा ये ऑब्जर्व किया गया है कि जो Arctic sea या फिर arctic ocean जो है उसकी जो आइस है उसमें सबसे ज़्यादा डिक्रीमेंट जो है वो लास्ट 41 ईयर्स में हुआ है। और जो Arctic sea arctic ocean की आइस का जो डिक्रीमेंट हुआ है मेनली global warming की वजह से हुआ है। और उसके अलावा भी कई सारे फैक्टर्स है, जैसे evaporation है, एयर humidity है, cloud cover है और rainfall जो है, इन सब में भी इंक्रीमेंट होने की वजह से जो Arctic sea की आइस है उसमें काफ़ी ज़्यादा डिक्रीमेंट हुआ है। और जो ये arctic ocean है, जैसा कि आप लोग यहाँ मैप में भी दे सक, देख सकते हैं, ये वाला जो रीजन है ये arctic ocean का रीजन है, जो वाइट कलर में भी आपको दिख रहा है यहाँ पे। ये मेनली दो कॉन्टिनेंट से घिरा हुआ है, इधर से घिरा हुआ है नॉर्थ अमेरिका से और इधर है यूरेशिया। यूरेशिया मतलब यूरोप प्लस एशिया, इन दोनों के बीच का जो रीजन है इसको arctic ocean बोलते हैं। नॉर्मल सिचुएशन में ये ज़्यादातर भाग जो है इसका आइस से घिरा हुआ होता है, बट विंटर में ये पूरी तरह से आइस से कवर होता है। और वर्ल्ड के जो पांच मेजर ओशियंस जो हैं उनमें से एक है arctic ocean, और ये ओशियन जो है ये उन सब पांचों में सबसे छोटा और सबसे शैलोएस्ट और सबसे कूलेस्ट या फिर कोल्डेस्ट जिसको हम बोल सकते हैं arctic ocean है। और एक इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक जो ऑर्गेनाइजेशन है जिसको IHO बोलते हैं, जो कि एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है जो हाइड्रोग्राफी जो होती है उससे रिलेटेड रिसर्च करती है, जिसमें कि टोटल 93 मेंबर्स हैं, उनके द्वारा जो arctic ocean है इसको arctic ocean की तरह रिकॉग्नाइज किया गया है। बट कई सारे जो ओशियन ज्योग्राफर जो होते हैं उनके द्वारा इसको Arctic sea के नाम से भी जाना जाता है। और कभी-कभी इसको जो अटलांटिक ओशियन है उसकी एस्चुरी के नाम से भी जाना जाता है। और जो arctic ocean का जो सरफेस टेम्परेचर जो या फिर जो सैलिनिटी जो है वो सीजन टू सीजन काफ़ी वेरी करती है, क्योंकि इसमें जो आइस कवर होती है वो विंटर में पूरी तरह से आइस से कवर हो जाता है arctic ocean, और समर में वो आइस मेल्ट होती है। और इसकी जो सैलिनिटी जो है वर्ल्ड के जो पांच मेजर ओशियंस हैं उन सब में से सबसे कम जो सैलिनिटी है वो है arctic ocean की।
क्योंकि यहाँ पे काफ़ी कम जो है evaporation होता है और यहाँ पे इस जैसे ये वाला जो रीजन है, यहाँ पे जो हैवी रेन फ्रेश वाटर जो आता है यहाँ पे, उसका इनफ्लो बेसिकली जो रिवर्स या फिर जो स्ट्रीम्स जो होती हैं उन सबसे काफ़ी हैवी अमाउंट में फ्रेश वाटर का इनफ्लो होता है, जिसकी वजह से इसकी जो सेलिनिटी है वो काफ़ी कम है। और जो सी आइस की अगर हम बात करें, जो समुद्र की आइस या समुद्र की जो बर्फ होती है, जो कि सी वाटर होता है उसके ऊपर फ्रीज होती है, वहाँ पे जमा होती है और वो उसके ऊपर एक तरह से फ्लोट करती है, क्योंकि जो आइस की डेंसिटी होती है वो वाटर की डेंसिटी से कम होती है। और जो सी आइस जो होती है वो अर्थ के सरफेस के हिसाब से अगर हम बात करें, जितना अर्थ का टोटल सरफेस है उसका जो सेवन परसेंट जो एरिया है वो कवर किया जाता है सी आइस से। और जो वर्ल्ड के ओशियंस का जो ट्वेल्व परसेंट एरिया है उसको कवर किया जाता है सी आइस से। ठीक है, सेवन परसेंट अर्थ के सरफेस से और जो ट्वेल्व परसेंट है वो वर्ल्ड के ओशियंस का जो पार्ट है वो कवर किया जाता है सी आइस के द्वारा। अब बात करते हैं हम NCPOR के बारे में, जिसको कि National Centre of Polar and Ocean Research बोलते हैं। इसको ये बेसिकली एक autonomous research and development institution है जो कि ministry of earth science science के अंडर में आता है। इसको 1998 में, उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसको इस्टेब्लिश किया गया था और ये गोवा में लोकेटेड है। पहले इसको NCAOR के नाम से भी जाना जाता था, जिसका फुल फॉर्म है National Centre for Antarctic and Ocean Research. जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, इसका मेन फोकस जो होता है पोलर रीजन या फिर जो सदर्न ओशियन की रेलम्स होती हैं उन सब के बारे में प्लानिंग करना, उनके स्टडी करना, उनके कोऑर्डिनेशन को समझना, ये इसका मेन फोकस होता है। अब ये जो सी आइस का जो डिक्लाइन हुआ है arctic ocean में, ये लास्ट 40 और 41 ईयर्स जैसे कि 1979 से 2018 इस पीरियड के बीच में जो सी आइस है उसका हर डेकेड में 4.7 परसेंट का डिक्लाइन डिक्लाइन हुआ है। इस 4.7 परसेंट का हर डेकेड में डिक्रीमेंट हुआ है। बट जो 2019 के बेसिस पर अगर हम बात करें तो करंट ईयर का जो डिक्रीमेंट हुआ है इसमें, डिक्रीमेंट सॉरी, जो डिक्रीमेंट हुआ है वो 13 परसेंट पे पहुँच गया है। 4.7 परसेंट से 13 परसेंट पे पहुँच गया है। इसका मेन रीज़न जैसे कि हम पहले बात कर चुके हैं global warming है, क्योंकि टेम्परेचर बढ़ने से जो समर है उसकी ड्यूरेशन ज़्यादा हो जाती है और जो आइस जो मेल्ट होती है समर में वो रिकवर नहीं हो पाती है विंटर सीजन में। तो इस वजह से इसका जो आइस सी आइस है arctic ocean की वो ज़्यादा धीरे धीरे डिक्लाइन हो रही है। और अगर ये ऐसे ही चलता रहा तो 2050 तक कोई भी आइस नहीं बचेगी arctic ocean में, ऐसा इस स्टडी का कहना है। 2050 तक कोई भी आइस नहीं बचेगी arctic ocean का जो रीजन है, arctic ocean जो है वहाँ पे कोई भी आइस नहीं बचेगी। और इसके द्वारा कई सारे इम्पैक्ट पड़ेंगे arctic ocean के रीजन पे और उसके आसपास का जो एरिया है और जो मार्जिनल सीज जो हैं उन सब पे। जो arctic sea की जो आइस है उसका एरिया धीरे धीरे डिक्रीज हो रहा है, जिसकी वजह से वहाँ पे जो समर सीज़न होता है उसकी ड्यूरेशन बढ़ रही है और विंटर सीज़न की जो ड्यूरेशन है वो काफ़ी कम हो रही है। और इसके साथ साथ जो वहाँ की वेदर कंडीशन है, लोकल वेदर जो वहाँ का है वो भी इन्फ्लुएंस हो रहा है और वहाँ का क्लाइमेट जो है arctic ocean का वो भी धीरे धीरे चेंज होगा इसकी वजह से। और जो नदर्न हेमिस्फेयर जो है उसके द्वारा लास्ट डेकेड्स में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट टेम्परेचर राइज, मतलब टेम्परेचर का सबसे ज़्यादा डिक्रीमेंट नदर्न हेमिस्फेयर में एक्सपीरियंस किया गया है। स्पेशली जो समर सीज़न होता है या फिर स्प्रिंग सीज़न जो होता है उन सब पीरियड्स में सबसे ज़्यादा डिक्रीमेंट हुआ है वो हाई टेम्परेचर का नदर्न हेमिस्फेयर में। तो यही थे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट arctic ocean से रिलेटेड और उसकी जो आइस है जो कि काफ़ी ज़्यादा डिक्लाइन हो रही है काफ़ी हाई रेट से, उन सबसे related. Hope you guys find it useful and if you find it useful then do like, share and subscribe to Study Couch. Thanks for watching and have a good day.